ओम, शांती, स्पार्क ओध्यो, दिव्वे शक्तियां, बुक सिरीज का नाम है स्नेह की शक्ति पार्ट वन अव्यक्त संदेश 18 जन्वरी 69 बाबा ने सुनाया, बच्ची, बाब दादा ने स्नेह और शक्ति तो बच्चों को दी ही है लेकिन साथ साथ दिव्वे गुण रूपी फूलों की वर्षा शिक्षा के रूप में भी बहुत की है परन्तु दिव्वे कुणों की शिक्षा को हर एक बच्चे ने यथा शक्ति ही धारन किया है बाबा बोले अच्छा बच्ची सभी बच्चों ने बुलाया है तो बाब दादा बच्चों का सेवाधारी है यह सुनकर संकल्प चला कि बाबा ने अभी अभी ना की और अभी अभी हां क्यों की दिल के संकल्प को जानकर बाबा बोले यह जान बूच कर कर्म करके बाबा सिखला रहे है कि तुम बच्चों को भी एक दो की राय एक दो की विचारों को रिगार देना चाहिए भल समझो कोई विचार देता है और तुमको नहीं जचता है तुभी उनके विचार को फोरण ठुकरा नहीं देना चाहिए पहले तो उनको रिगार्ड दो कि हाँ क्यों नहीं बहुत अच्छा जिससे उनके विचार का फोर्स कम हो जाए तो फिर आप जो उन्हें समझाएंगे वह समझ सकेंगे अगर सीधा ही उनको कट करेंगे तो दोनों फोर्स टक कर खाएंगी और रिजल्ट में सफलता नहीं निकलेगी इसलिए एक दो के विचार अर्थात राए को पहले रिगार्ड देना अवश्यक है इससे ही आपस में स्मेहें और संगठन चलता रहेगा अव्यत संदेश फाइब बाबा ने सभी बच्चों के प्रती एक महा मंत्र की सौगात दी बाबा बोले एक तो मुझ परंपिता की याद में रहो और अपने जीवन को पवित्र और योगी बनाओ यही बाब दादा ने स्नेहे के रिटर्ण में महा मंत्र की सौगात सभी प्रती दी अव्यत संदेश टिन बाबा ने कहा कि स्नेहे का रूप तो बहुत देखा लेकिन स्नेहे के साथ शक्ती रूप की स्थिती जो बाबा बच्चों की बनाने चाहते हैं वे अभी तक कम है तो आज बाबा स्नेहे के साथ शक्ती भर रहे थे और कहा इसी से ही सर्विस में सफलता होगी बाबा ने संदेश भी यह दिया कि सिर्फ स्नेहे नहीं लेकिन साथ में शक्ती भी भरनी है अव्यक्त संदेश 11 बाबा ने कहा कि स्नेहे के आधार पर जो बच्चे अभी तक ठहरे हुए हैं तो अब स्नेहे के साथ ग्यान का फांडेशन जरा भी ठीला हुआ तो बच्चों पर वायू मंदल का असर बहुत सहच हो सकता है इसलिए हर एक बच्चे को अपनी चेकिन करनी है अव्यक्त संदेश 21 जैनफरी 69 शीव बाबा ने कहा कि जब बच्चा बड़ा होता है तो बाब और बच्चा समान होता है तो मैं भी मुरब्बी बच्चे की राय बिना कुछ नहीं कर सकता हूँ पहले बाब फिर बच्चा अभी है पहले बच्चा फिर बाब तु यही वतन में देखा दोनों ही एक समान और एक दो के बहुत सनेहे और प्रेम में थे जैसे दो मित्र मिलते है, ऐसे ही बाब दादा दोनों की आपस में रुह रुहान की सीन दिखाई दे रही थी बरह्मा बाबा कहे जो आग्या और श्रिव बाबा कहे जो बच्चे की राए दोनों ही मुस्कुरा रहे थे। हमने कहा एक सेकिंड के लिए बच्चों से मुलाकाँब करके आईये। उस समें दोनों की तरफ देखा तो आखों से ऐसा लगा कि जो शिव बाबा ने कहा वैं ब्रह्मा बाबा को मनजूर था। अगर ब्रह्मा बाबा के साथ स्नेह है, तो स्नेह की निशानी क्या है? स्नेह यह नहीं कि दो आशूं बहा दिये, परंतु स्नेह उसको कहा जाता है, जिस चीज से उसका स्नेह था, उससे आपका हो, उसका स्नेह था सर्विस से. पिछाडी में भी सर्विस का सबूत दिया ना, तो स्नेह कहा जाता है, सर्विस से प्यार, उसकी आज्याओं से प्यार. अव्यत्वानी, 23rd January 69, शक्ति सेना बहुत है, अभी पूरा शक्ति स्वरूप बन जाना, अभी तक बच्चे और बाब के स्नेह में चलते रहे. अब फिर बाब से जो शक्ति मिली है, उस शक्ति से औरों को ऐसा शक्तिवान बनाना है, वही बाब के स्नेही बाब के साथ अंत तक रहेंगे. जिस चीज के साथ बाप का स्नेहे है उससे उतना स्नेहे रखना ही अपने को सभाग्यशाली बनाना है रग रग में किसके साथ स्नेहे था पांच तत्वों से नहीं स्नेहे गुणों से ही होता है स्नेहे था नहीं है और रहेगा जब तक भविश्य नहीं दुनिया ना बनी है तब तक यह अटूर्ट स्नेहे रहेगा स्नेहे आत्मा के साथ और कर्टवे के साथ ही है तो फिर शरीर क्या अंतितक साथ ही रहेंगे जिसका बाप के साथ स्नेहे है वही अंतितक स्थापना के कारे में मददकार रहेंगे इसलिए स्नेही होने की कोशिश करो कैसी भी माया आवे माया जीत बनना जैसे बैच लगाते हो वैसे मस्तक पर यह विजे का बैच लगाओ अव्यक्तवाणी 2nd February 69 अम्रित वेले भी अव्यक्त स्थिती में वही स्थित हो सकेंगे जो सारा दिन अव्यक्त स्थिती में और अंतरमुक स्थिती में स्थित होंगे वही अम्रित वेले यह अनुभव कर सकेंगे इसलिए अगर स्नेहे है और मिलने की आशा है तो यह तरीका बहुत सहच है करने वाले कर सकते हैं और मुलाकात का अनोखा अनुभव प्राप्त कर सकते हैं अव्यक्तवानी 2nd February 69 आज वतन में दूर सुई ही सवेरे से खुश्पू आ रही थी देख रहे थे कैसे स्नेह से चीजें बना रहे हैं आपने देखा भंडारे में चत्र लगाया चीजों की खुश्पू नहीं स्नेह की खुश्पू आ रही थी यह स्नेही ही अविनाशी बनता है अविनाशी स्नेह है ना याद हर एक की पहुँचती है उसका रिस्पान लेने के लिए अवस्था चाहिए अव्यत्वानी 6th February 69 सभी अमरित्वेले मुलाकात करते हो अभी तक ऐसा वायू मंदल नहीं पहुचा है अब तक मधुबन वालों ने भी स्निहे का सबूत नहीं दिया है चारों और से बहुत कम बच्चे हैं जिन्होंने स्निहे का सबूत दिया है बाप का बच्चों से कितना स्निहे था स्निहे का सबूत प्रेक्टिकल में कितना समय दिया क्या दिया था याद है खास अपनी तवेग को भी ना देखकर क्या सबूत दिया था अपनी शारीरिक स्थिती को ना देखते भी, कितना समय खास सर्च लाइट देते थे, कितना समय स्निहे का सबूत दिया, आप कहते थे शरीर पर इफेक्ट आता है, लेकिन बाबा ने अपने शरीर को देखा, यह स्निहे का सबूत था, अब बच्चों को भी रिटर्न में स्निह का सबूत देना है जो कर्म करके दिखाया वही करना है अम्रित वेले जैसे साकार रूप में करके दिखाया वैसे ही बच्चों को करना चाहिए नहीं तो अब तक यही रिजल्ट देखी है इस बात में अपने दिल को खुश कर लेते हैं उठे और बैठे लेकिन वह रुहाब शक्ती सुरूप की सिम्रिती नहीं रहती शक्ती रूप के बदले क्या मिक्स हो गया है सुस्ती तो सुस्ती मिक्स होने से मुलाकात करते हैं लेकिन लाइन क्लियर नहीं होती है इसलिए मुलाकात से जो अनुखव होना चाहिए वह नहीं कर पाते हैं मिक्सचर है यहाँ शु तो मदुबन वासी उनको देख सब करेंगे, मदुबन निवासी जो खास स्नेही हैं, उनको खास सेक्रिफाइस अर्थात बलिदान करना है, स्नेही में हमेशा सेक्रिफाइस किया जाता है। अव्यक्तवाणी 13th मार्च 69 एक बात खास ध्यान में रखनी है कि एक दो के संसकारों को जान करके, एक दो के स्नेहे में एक दो से बिलकुल मिल जुलकर रहना है। जैसे कोई से विशेश स्नेहे होता है, तो उनसे कितना मिक्स हो जाते हैं। ऐसे ही सभी को एक दो में मिक्स होना चाहिए। जब कुमारिया ऐसा शो करके दिखाएंगी, तब फिर और भी कुमारिया सर्विस करने के निमित बनेंगी। अव्यत्वानी 17 एप्रिल 69 बाब दादा से स्नेहे तो है, लेकिन साथ साथ पुरुशार्थ से भी जायदा स्नेहे रखना चाहिए। दैवी परिवार से स्नेहे, सर्विस से स्नेहे, बाब दादा से स्नेहे, यह तो है ही, लेकिन वर्तमान समय पुरुशार्थ से जायदा स्नेहे रखना चाहिए। जो पुरुशार्थ के स्नेही होंगे, वो सब के स्नेही होंगे। पुरुशार्थ से हर एक का कितना स्नेहे है, वो हर एक को चेक करना है। बाब दादा से भी स्नेहे इसलिए है कि वो पुरुशार्थ कराते हैं। प्रालब्द से भी स्नेह तब होगा जब पहले पुरुशार्थ से स्नेह होगा, दैवी परिवार का भी स्नेह तब तक ले अधवा दे नहीं सकते, जब तक पुरुशार्थ से स्नेह नहीं, अगर पुरुशार्ट से स्निहे है तो वो एक दो के स्निहे के पात्र बन सकते है स्निहे के कारण ही यहां एकठे हुए हो लेकिन बात आदा के स्निहे में रहते हो अब पुरुशार्थ से भी स्नेहे रखना है क्योंकि यही पुरुशार्थ ही तुम बच्चों की सारे कल्ब की प्रालद्ध बनाता है जितना बच्चों का स्नेहे है उतना उससे बहुत अधिक बाबदादा का भी है जितना जो स्नेही है उतना उसको स्नेहे का रिस्पान मिलता रहता है अव्यक्त रूप से स्नेहे को लेना है अव्यक्त स्नेहे का पाथ कहां तक पड़ा है वर्दमान समय का पाथ यही है अव्यक्त रूप से स्नेह को लेना और स्नेह से सर्विस का सबूर्थ देना है अब तो अव्यक्त स्नेह ही मुख्य है अव्यक्त स्नेह ही याद की यात्रा को बल देता है अव्यक्त स्नेह ही अव्यक्ती स्थिती बनाने की मदद देता है बाब दादा से सर्विस से इस नहीं तो है ही लेकिन पुरुशार्थ से इस नहीं कम है इसका भी कारण यह देखा जाता है कि बहुत करके परिस्थितियों को देख परिशान हो जाते हैं परिस्थितियों का आधार ले स्थिती को बनाते हैं। स्थिती से परिस्थिती को बदलते में ही समझते हैं कि जब परिस्थिती को बदलेंगे तब स्थिती होगी। लेकिन होनी चाहिए स्वस्थिती की पावर जिससे ही परिस्थितियां बदलती हैं। अव्यत्वानी, 17th April 69, एक दो में स्नेही कैसे बनना होता है? स्नेही बनने का साधन कौन सा है? यह जो एक दो से दूर हो जाते है, उसका कारण यह है, क्योंकि एक दो के संस्कार, एक दो के संकल्प नहीं मिलते हैं. सभी के संकल्प, संस्कार एक हो कैसे सकते हैं? संस्कार तो हर एक के अपने अपने होते हैं. संगम यूगी ब्रहमनों का मुख्य संस्कार कौन सा है? साकार रूप में मुख्य संस्कार कौन सा था? जो ब्रहमा का संस्कार वे हैं ब्रहमनों का. साकार ब्रह्मा का मुख्य संसकार कौन सा था? ब्रह्मा में तो वह संसकार संपूम रूप से देख लिया लेकिन ब्रह्मनों में यधा योग्य यधा शक्ति है उनका मुख्य संसकार था सर्वस्व त्यागी निर एहंकारी का मतलब ही है सर्वस्व त्यागी अपना सभी कुछ त्याग कर लेते हैं सर्वस्व त्यागी होने से सर्वगुण आ जाते हैं दूसरों की अवगुणों को ना देखना यह भी त्याग है त्याग का अभ्यास होगा तो यह भी त्याग कर सकेंगे सर्वस्वत्यागी, अर्थात, देह की भान का भी त्याग तो ब्रहमनों का मुख्य समस्कार है सर्वस्वत्यागी इस त्याग से मुख्य गुण कौन से आते हैं? सरलता और सहनशीलता जिसमें सरलता सहनशीलता होगी वेह दूसरों को भी अकर्शन जरूर करेंगे और एक दो के स्नेही बन सकेंगे अगर सरलता नहीं तो स्नेही भी नहीं हो सकता एक दो में स्नेही बनना है तो उसका तरीका यह है एक तो सर्वत सुत्यागी देह सहित इस सर्वस्वत्यागी से सरल्ता, सहनशीलता आपे ही आएगी सर्वस्वत्यागी की यह निशानी होगी सरल्ता और सहनशीलता साकार रूप में भी देखा न, जितना ही नौलजफुल, उतना ही सरल स्वभाग जिसको कहते हैं बच्पन के संसकार, बुजुर्ग का बुजुर्ग, बच्पन का बच्पन सरल्ता लाने के लिए सिर्फ एक बात सरूर वर्तमान समय ध्यान में रखनी है वर्तमान समय देखा जाता है, आज कल की स्थिती जो है, वह कुछ स्थुती के आधार पर है स्तुती और मिंदा दो शब्द है ना, तो वर्तमान समय स्तुती के आधार पर स्थिती है अर्थात जो कर्म करते हैं, उनके फल की इच्छा वा लोग रहता है कर्तवे के फल की इच्छा जायदा रखते हो स्थिती नहीं मिलती है तो स्थिती भी नहीं रहती है स्थिती होती है तो स्थिती भी रहती है अगर निंदा होती है तो निधन के बन जाते हो अपनी स्थेज को छोड़ देते हैं और धनी को भी भूल जाते है तो यह कभी नहीं सोचना कि हमारी स्थिती हो स्तूती के आधार पर स्थिती रखी तो डगमक होते रहेंगे अव्यक्तवानी 17th में 69 बाब दादा का स्नेहे बच्चों से कितना है बाब दादा का स्नेहे अविनाशी है और बच्चों का स्नेहे कभी कैसा कभी कैसा रहता है एक रस नहीं है कभी तो बहुत स्नेहे मूर्थ देखने में आते है कभी स्नेहे की मूर्थी की बचाए कौन सी मूर्थ दिखाई पड़ती है वा तो स्नेही है वा तो समकटमई अपनी मूर्थ को देखने लिए क्या अपने पास रखना चाहिए दरपन दर्पन हर एक के पास है अगर दर्पन होगा तो अपना मुखडा देखते रहेंगे और देखने से जो भी कमी होगी उनको भरते रहेंगे अगर दर्पन ही नहीं होगा तो कमी को भर नहीं सकेंगे इसलिए हर वक्त अपने पास दर्पन रखना लेकिन यह दरपन ऐसा है जो आप समझेंगे हमारे पास है परंतु बीच बीच में गायब भी हो जाता है जादू मंत्र का दरपन है एक सेकिंड में गायब हो जाता है दरपन कैसे अविनाशी कायम रह सकता है उसके लिए मुख्य कौलिफिकेशन कौन सी होनी चाहिए जो अरपन मैं होगा उनके पास दरपन रहेगा अरपन नहीं तो दरपन भी अविनाशी नहीं रह सकता दरपन रखने लिए पहले अपने को पूरा अरपन करना पड़ेगा जिसको दूसरे शब्दों में सर्वस्वत्यागी कहते हैं सर्वस्वत्यागी के पास दरपन होता है अव्यत्वाणी 18 में 69 दिन पति दिन पाप आत्माएं तो बहुत होते हैं आपदाएं अकाले मृत्यू पाप कर्म बढ़ते जाते हैं तो उन्हों की वासनाएं जो रह जाती हैं वह फिर अशुद्ध आत्माओं के रोप में भटकती हैं इसलिए यह भी बहुत बड़ी संभाल रखनी है कोई में अशुद्ध आत्मा की प्रवेश्ता होती है तो उनको भगाने लिए एक तो धूप चलाते हैं और आग में चीज को तपाकर लगाते हैं और लाल मिर्ची भी खिलाते हैं तो आप सभी को फिर योग की अगनी से काम लेना है हर करमेंद्रियों को योगागनी में तपाना है तो फिर कोई वार नहीं कर सकेंगे थोड़ा भी कहां धीलापन हुआ कोई भी करमेंद्रियां धीली हुई तो फिर प्रवेश्ता हो सकती है वह अशुद्ध आत्माएं भी बड़ी पावर्फुल होती है वह माया की पावर भी कम नहीं होती यह बहुत ध्यान रखना है और कई प्राकरतिक आपदाएं भी अपना कर्तव्वे करेंगी उसका सामना करने लिए अपने में इश्वरिय शक्ती धारन करनी है उस समेज नहीं नहीं रखना है उस समेज शक्ती रूप की अवश्यत्ता है किस समेज सनेह मूर्थ किस समेज शक्ती रूप बनना है यह भी सोचना है इन सब बातों में शक्ती रूप की अवश्यत्ता है अगर कोई ऐसा आया और उनको जायदा सनेह दिखाया तो कहां नुकसान भी हो सकता है सनेहे बाब दादा और दैवी परिवार से करना है बाकी सभी से शक्ती रूप से सामना करना है साकार के साथ सनेहे है तो जल्दी जल्दी इस पुरानी दुनिया से चलने की तैयारी करो आप कहेंगे अभी सर्विस कहां हुई है लेकिन सर्विस भी किसलिए रुकी है अगर आप हर एक शक्ती रूप में स्थित हो जाओ तो आपके जो भूले भट के भगत हैं ना चाहते भी चूंबक के आगे आ जाएंगे देरी नहीं लगेगी अव्यत्वानी 26 में 69 स्मिही की निशानी क्या है संपून स्नेही की परक क्या होती है उनका मुख्य लक्षे क्या होता है आप सभी ने जो सुनाया वह तो है ही लेकिन फिर भी वहस पष्ट करने के लिए जिसके साथ जिसका स्नेही होता है उसकी सूरत में उसी स्नेही की सूरत देखने में आती है उनके नैनों से वही नूर देखने में आता है उनके मुख से भी स्नेहे के बोल निकलते उनके हर चलन से स्नेहे का चित्र देखने में आएगा उसमें वही स्नेही समाया हुआ होगा ऐसी अवस्था होनी है अभी बच्चों और बाप के संसकारों में बहुत फर्ग है जब समान हो जाएंगे तो आपके संसकार देखने में नहीं आएंगे वही देखने में आएंगे एक-एक में बाप को देखेंगे आप सभी द्वारा बाप का साक्षातकार होगा लेकिन अभी वह कमी है अपने से पूछना है ऐसे सनेही बने है सनेही लगाना भी सहज है सनेही स्वरूप बनना यह है फाइनल स्टेज तो पेपर की रिजल्ट सुनाई एक तो एक कमी है दूसरी बात जो सभी ने लिखा है उसमें सहनशक्ती की जो रिजल्ट है वहे बहुत कम है जितनी सहनशक्ती होगी उतनी सर्विस में सफलता होगी संगठन में रहने के लिए भी सहनशक्ती चाहिए फाइनल पेपर जो विनाशका है उसमें पास होने के लिए भी सहनशक्ती चाहिए वह सहनशक्ति की रिजल्ट मैजॉरिटी में बहुत कम है इसलिए उसको अब बढ़ाओ सहनशक्ति कैसे आएगी जितना जितना सनेही बनेगे जितना जिसके प्रती सनेही होता है तो उस सनेहे में शक्ति आ जाती है स्नेहे में सेहन शक्ति कैसे आती है? कभी अनुभफ किया है? जैसे देखो, कोई बच्चे की मा है, बच्चे पर आपदा आती है, मा का स्नेहे है, तो स्नेहे के कारण उसमें सेहन शक्ति आ जाती है बच्चे के लिए सब कुछ सहन करने लिए तयार हो जाती है, उस समे स्नेहे में कुछ भी अपने तन का वा परिस्थितियों का कुछ फिक्र नहीं रहता है तो ऐसे ही, अगर निरंतर स्नेहे रहे, तो उसे स्नेही प्रती सहन करना कोई बड़ी बात नहीं है स्नेहे कम है, इसलिए सहन शक्ति भी कम है यह है आप सभी के पेपर की रिजल्ट, अब एक मास के बाद रिजल्ट देखेंगे वहां तीन-तीन मास बाद पेपर आता है, यहां एक मास बाद इसी रिजल्ट को देखेंगे कि स्नेही रूप कितना बने है अव्यक्तवानी, 26th May, 69 कुमारियों से बाब दादा का स्नेहे विशेश क्यों होता है कौन सी खास बात है, जो बाब दादा का खास स्नेहे रहता है क्योंकि बाब दादा समझते हैं, अगर इन्हों को इश्वरिय स्नेहे नहीं मिलेगा तो और किसी के स्नेहे में लटक जाएंगी बाब रहम दिल है ना, तो रहम के कारण स्नेहे है भविशे बचाव के कारण विशेश स्नेहे रहता है अब देखेंगे बाब दादा के स्नेहे का जवाब क्या देती हैं? अपने को बचाना है, यह है बाब दादा के स्नेहे का रिस्पांड किन-किन बातों में बचाना है, मालुम है, एक तो मंसा सहित प्यूरटी हो, मंसा में कोई संशे ना आए, और दूसरी बात, अपनी वाचा भी ऐसी रखनी है, जो मुक से कोई ऐसा बोल ना निकले, वाणी में भी कंट्रोल, मंसा में भी कंट्रोल, वाचा ऐसी रखनी है, जैसे साकार में बाब दादा की थी, कर्म भी ऐसा करना है, जैसे साकार तंद्वारा करके दिखाया, आपका कर्म ऐसा हो, जो और भी देखकर ऐसा करें, यह है कुमारियों के लिए खास, और किस से बचना है? संग दोश से तो बचना ही है, एक और विशेश बात है, अब बहुत रूप से, आत्मा के रूप से, शरीर के रूप से, आप सभी को बहकाने वाले बहुत रूप सामने आएंगे, लेकिन उसमें बहगना नहीं है, बहुत परिक्षाएं आएंगी, लेकिन कुछ है नहीं, परिक्षाओं में पास कौन हो सकता है, जिसको परक पूरी होगी, परकने की जितनी शक्ति होगी, उतना ही परिक्षाओं में पास होगे, परकने की शक्ति कम रखते हो, परक नहीं सकते हो, कि यह किस प्रकार का विघन है, माया किस रूप में आ रही है, और क्यों मेरे सामने यह विघन आया है, इससे रिजल्ट क्या है, यह परक कम होने के कारण परिक्षाओं में फेल हो जाते हैं परक अच्छी होगी वह पास हो सकते हैं अव्यत्वानी 16 जून 69 बाब दादा के साथ स्नेह क्यों है बाब दादा से स्नेह इसलिए है कि जो शिव बाबा का मुख्य टाइटल है उसमें आप समान होना है मुख्य टाइटल कौन सा है? सर्व शक्तिवान तो सिर्फ स्नेह जो होता है तो वह कभी टूट भी सकता है लेकिन स्नेह और शक्ति दोनों का जहां मिलाप होता है वहां आत्मा और परमात्मा का मिलाप भी अविनाशी अमर रहता है तो अपने इस मिलन को अविनाशी बनाने के लिए क्या साधन करना पड़ेगा स्नेह और शक्ति दोनों का मिलाब अपने अंदर करना पड़ेगा तब कहेंगे आत्मा और परमात्मा का मिलाब हिम्मतवान को फिर मदद भी मिलती है हिम्मत के कारण बाब दादा का स्नेह रहता है अव्यक्तवानी 16 जुलाई 69 कभी भी कोई कारे में चाहिस थूल, चाहिस सूक्ष्म एक तो कभी साहस नहीं छोड़ना दूसरा आपस में स्नेह कायम रखना तो फिर पांडवों की जैजेकार हो जाएगी अव्यक्तवानी 24 जुलाई 69 आत्मा के ही तो आधार से शरीर भी चलता है मैं आत्मा हूँ यह नशा होना चाहिए कि मैं बिंदू, बिंदू की ही संतान हूँ संतान कहने से ही स्नेह में आ जाते है अव्यक्तवानी 15 सेप्टमबर 69 अब नश्टो मोहा बनना है नश्टो मोहा तब बनेगी जबकि सचीस नहीं होगी जैसे कोई भी चीज को आग में डालने के बाद उसका रूपरंग सब बदली हो जाता है तो जो भी थोड़े आसुरे गुण लोग मर्यादाएं है कर्म बंधन की रसियां मंता के धागे जो बंधे हुए हैं उन सब को जलाना है इस स्नेह की अगनी में पढ़ने से यह सब छूट जाएगा सबसे खौफनाक मनुष्य कौन सा होता है जिन से सब डर चाते हैं दुनिया की बात तो दुनिया में रही लेकिन इस तैवी परिवार के अंदर सबसे खौफनाक नुकसान कारक वो है जो अंदर एक और बाहर से दूसरा रूप रखता है वो पर निंदक से भी जास्ती खौफनाक है क्योंकि वो कोई के लज़्दीक नहीं आ सकता उनसे सब दूर रहने की कोशिश करेंगे इसलिए इस भट्टी में आप लोगों को यह शिक्षा मिली इसको सच्चाई और सफाई कहा जाता है सफाई किस बात में? सच्चाई किस बात में? इनका भी बड़ा गुईय रहस्य है सच्चाई जो करें वो ही वर्णन करें जो सोचें वही वर्णन करें बनावटी रूप नहीं, मनसा, वाचा, कर्मना, तीनों रूप में चाहिए अगर मन में कोई संकल्प उत्वन होता है, तो उसमें भी सच्चाई चाहिए और सफाई अंदर में कोई भी विकर्म का किच्ड़ा नहीं हो, कोई भी भाव, स्वभाव, पुराने संसकारों का भी किच्ड़ा नहीं हो जो ऐसी सफाई वाला होगा, वो ही सच्चा होगा, और जो सच्चा होता है, उनकी परक क्या होती है? जो सच्चा होगा, वह सबका प्रिये होगा, उसमें भी सबसे पहले तो वह प्रभु प्रिये होगा, सच्चे पर साहब राजी होता है, तो पहले प्रभु प्रिये होगा, फिर दैवी परिवार का प्रिये होगा, उसको कोई भी ऐसी नजर से नहीं देखेगा, उनकी नजर, वानी में, उनके कर्म में ऐसी परिपक्वता होगी, जो कभी ना खुद ही डगमग होगा, ना ही दूसरों को करेगा, जो सच्चा होगा, वह प्रिये होगा. अव्यत्वानी, 28, सेप्टमबर 69, सनेही को अवश्य सहयोग मिलता है, किस से भी सहयोग लेना है, तो सनेही बनना है, सनेही को सहयोग की मांगनी नहीं करनी पड़ती है, बाब-दादा के सनेही बनेंगे, परिवार के भी सनेही बनेंगे, तो सभी का सहयोग स्वते ही प्राप्त होगा. अव्यक्तवानी, 3rd October 69, जो परवाने होंगे, वो एक तो शमा के सनेही होंगे, समीप होंगे, और सर्व संबंध उस एक के साथ ही होंगे, तो सर्व संबंध, सनेही, समीप और साहस, जो संपूर्ण परवाने होते हैं, उनमें यह चारों ही बातें देखने में आती हैं. अव्यक्तवानी, 16th October 69, जो सनेही होता है, वह सनेही पाता है, जिससे जयदास नहीं होता है, तो कहते हैं, यह तो सुद्ध बुध ही भूल जाते हैं. सुद्ध बुध का अर्थ ही है, अपने स्वरूप की जो सिम्रिती रहती है, वह भी भूल जाते हैं. बुध्धी की लगन भी, उसकी सिवाए कहां नहीं हो, ऐसे जो रहने वाले होते, उनको कहा जाता है सनेही. अव्यक्तवानी, 9 निवेंबर 69, बाप दादा का मदबन वालों से विशेश सनेहे रहता है, क्योंकि भल कैसे भी है, लेकिन सर्वस्वत्यागी है, इसलिए आकरशित करते हैं, लेकिन सर्वस्वत्यागी के साथ अपस्नेही और शक्ती भी भरनी है. सभी का सनेही बनने के लिए महनत करनी है. जो जितनी महनत करते हैं, वह उतने ही सनेही बनते है. समय पर सनेही की ही याद आती है. कोई बात में मेहनत की याद आती है बाबा भी क्यों याद आते है मेहनत की है तब स्नेहे है मेहनत से स्नेही बनना है जितना चास्ती मेहनत उतना सर्व की स्नेही बनेंगे मेहनत का फल ही स्नेहे है जो मेहनत करते हैं उनको हर एक स्नेही की नजर से देखेंगे जो मेहनत नहीं करेंगे उनको स्नेह की नजर से नहीं देखेंगे स्टूडेंट को टीचर के गुण जरूर धारन करने है स्नेह ही सम्पूल बनाता है स्नेह के साथ फिर शक्ति भी चाहिए दोनों का जब मिलन हो जाता है तो स्नेह और शक्ति वाली अवस्था अति न्यारी और अति प्यारी होती है जिसके लिए स्नेह है उसके समान बनना है यही स्नेह का सबूत है इसमें अपने को चक करना है कहां तक हम समानता में समीब आए है जितना जितना समानता में समीप होंगे उतना ही संजो कर्मातीत अवस्था के समीप पहुचेंगे यही समानता का मीटर है अपनी कर्मातीत अवस्था पर रखना है सिर्फ स्नेहे रखने से भी संपूर्ण नहीं बनेंगे स्निहे के साथ साथ शक्ति भी होगी तो खुद संपूर्ण बन औरों को भी संपूर्ण बनाएंगे क्योंकि शक्ति से ही वह संस्कार भर जाते हैं तो अब स्निहे के साथ शक्ति भी भरनी है अव्यत्वानी 17th November 69 बाब दादा का स्निही यही है कि बच्चों को श्रिंगार कर शोकेस में स्रिष्टी के सामने लाएं जब सभी संपूर्ण बन कर शोकेस अर्थात विश्व के सामने आएंगे तो कितने सजे हुए होंगे सत्यूप का श्रिंगार नहीं गुणों के गहने धारन करने हैं अव्यक्तवाणी 28 निवेंबर 69 अपनी उन्नती का साधन क्या करेंगे दैवी गुन धारन करना इसने ही बनना यह तो करना ही है लेकिन प्रैक्टिकल रूप से क्या देंगे जैसे आप लोगों ने सुनाया भी कि अपने बाब दादा के परिवार के सने ही सहयोगी बनेंगे लेकिन वह भी किन-किन बातों में बनना है मनसा, वाचा, कर्मना के साथ साथ, तन, मन, धन, तीनों रूप से अपने को चेंच करना है मददकार और वफादार, जब दोनों बाते होंगी, तब बाब दादा और परिवार के स्मेही और सहयोगी बन सकेंगे अव्वेक्तवानी, 28 निवेंबर 69 संदेश देना, अर्थाद, उनको अपने संबंधी बनाना अपना संबंधी बनाना, अर्थाद, शिववन्शी, ब्रह्मा कुमार, कुमारी बनाना यह है अपना संबंधी बनाना अपना संबंधी तब बनाएंगे, जब उनको स्नेही बनाएंगे स्नेही बनने से संबंधी बन जाएंगे अव्यक्तवाणी 6 दिसंबर 69 आप सभी को बाब दादा समझाते हैं कि यह स्नेही की लकीर है जिस स्नेही के घेराव के अंदर बाब दादा निवास करते हैं इसके अंदर कोई आ नहीं सकता चाहे भल अपना शीश भी उतार कर रखे सकार रूप में स्नेही मिलना कोई छोटी बात नहीं है उसके लिए तो आगे चल कर जब रोना देखेंगे तब आप लोगों को उनकी वैल्यू का मालूम होगा रो रो कर आपके चर्णों में गिरेंगे स्नेही की एक भून की प्यासी हो चर्णों में गिरेंगे आप लोगों ने स्नेही के सागर को अपने में समाया है वह एक भून के भी प्यासे रहेंगे ऐसा सवभागे किसका हो सकता है सर्व संबंधों का सुख, रसना जो आप आत्माओं में भरी हुई है वह और कोई में नहीं हो सकती तो ड्रामा में अपने इतने उच भागे को सदैव सामने रखना सामने रखने से रिटर्न देना आप ही याद आएगा अव्यत्वानी 20 दिसंबर 69 कोई भी चीज को गरम कर नरम किया जाता है फिर मोल्ड किया जाता है यहां कौन सी नर्माई और गर्माई है नर्माई है निर्मानता, गर्माई है शक्ती रूप निर्मानता अर्थात स्नेहे रूप जिसमें हर आत्मा प्रतिस नहीं होगा वही निर्मानता में रह सकेंगे स्नेहे नहीं है तो ना रहम दिल बन सकेंगे ना नम्रचित इसलिए निर्मानता और फिर शक्ती रूप अर्थात चितनी निर्मानता उतना ही फिर मालिक पना शक्ति रूप में है मालिक पना और नम्रता में सेवा गुर सेवा भी और मालिक पना भी सेवाधारी भी हो और विश्व के मालिक पने का नशा भी हो जब यह नर्माई और गर्माई दोनों रहेंगे तब हर बात में मोंड हो सकेंगे वानी से प्रजा बनती है लेकिन इश्वरी स्नेहे और शक्ति से वारिस बनते हैं तो वारिस बनाने हैं यह फर्स टेज का पुरुशार्थ है वानी से किसी को पानी नहीं कर सकते लेकिन स्नेहे और शक्ति से एक सेकिंड में स्वाहा करा सकते हैं यह भी अंत में माक्स मिलते हैं अव्विक्तवाणी 25 दिसंबर 69 आज बाप दादा विश्व के महराजन बनाने की पढ़ाई पढ़ाते हैं उसके संसकार क्या होगे? जैसे बाप सर्व के स्नेही और सर्व उनके स्नेही यह तो practical में देखाना ऐसे एक-एक के अंदर से उनके प्रती स्नेहे के फूल बरसेंगे जब स्नेहे के फूल यहां बरसेंगे तब इतने जड़ चित्रों पर भी फूल बरसेंगे तो यहां भी अपने को देखो कि मुझ आत्मा के उपर कितने स्नेह के पुष्पों की वर्षा हो रही है वह छित नहीं सकेंगे जितने स्नेह के पुष्प उतने द्वापर में पूजा के पुष्प चड़ेंगे कहां कहां कोई पुष्प चड़ाने लिए कभी कभी चाते हैं और कहां तो हर रोज और बहुत पुश्पों की वर्षा होती है। मालुम है इसका कारण क्या। तो यही लक्षे रखो कि सर्व के स्नेह के पुश्प पात्र बने। स्नेह कैसे मिलता है। एक-एक को अपना सहयोग देंगे तो सहयोग मिलेगा। और जितने के यहां सहयोगी बनेंगे उतने के स्नेह के पात्र बनेंगे। और ऐसा ही फिर विश्व के महराजन बनेंगे। इसलिए लक्षे बड़ा रखो। अव्यक्तवानी 18 जन्वरी 70 साकार से स्नेहे अर्थात सारे सिज्रे से स्नेहे। साकार अकेला नहीं है। प्रजा पिता ब्रह्मा तो उनके साथ परिवार है। माला के मन के होना माला में अकेला मन का नहीं होता है। माला में एक ही याद के सूत्र में स्नेहे में परिवार समाया हुआ है। तो यह जैसे माला में स्नेही के सूत्र में पिरोय हुए है, दैवी कुल तो भविष्ये में है, इस ब्रहमन कुल का भी बहुत महत्व है, जितना जितना ब्रहमन कुल से स्नेहे और समीपता होगी, उतना ही दैवी राज्ये में समीपता होगी, साकार में क्या सबूत देखा, बाब दादा किसको आगे रखते हैं? बच्चों को, क्योंकि बच्चों के बिना माबाब का नाम बाला नहीं हो सकता तो जैसे साकार में कर्म करके दिखाया, वही फॉलो करना है अब पेपर होना है हर एक केस नहीं सहयोग और शक्ती का अब वह समें नुस्दीक आ रहा है, जिसमें आपका भी कल्प पहले वाला चित्र प्रितक्ष होना है अनेक प्रकार की समस्याओं को परिवर्दन करने के लिए अंगुली देना है कल्यूगी पहाड तो पार होना ही है लेकिन इस वर्ष में मन की समस्याओं, तन की समस्याओं, वायू मंडल की समस्याओं, सर्व समस्याओं के पहाड को स्नेही और सहयोग की अंगुली देनी है तन की समस्याओं भी आनी है, लौकिक समबंध में तो पास हो गए, लेकिन यह जो अलौकिक समबंध है, उस समबंध द्वारा भी छोटी मोटी समस्याओं आएंगी लेकिन यह समस्याओं सभी पेपर समझना, यह प्रैक्टिकल बातें नहीं समझना, यह पेपर समझना, अगर पेपर समझकर उनको पास करेंगे, तो पास हो जाएंगे अभी देखना है, पेपर आउट होते भी, कितने पास होते हैं, फिर इस पेपर की रिजल्ट सुनाएंगे अव्यक्तवाणी 22nd January 70 बाब दादा का स्नेह अधिक है, वह बच्चों का अधिक है कोई-कोई बच्ची सोचते होंगे, कि हम सभी का स्नेह बाब दादा से जैदा है कोई-कोई है भी, लेकिन मैजोरिटी नहीं स्नेह है, लेकिन अटूट और एकरस स्नेह नहीं है बच्चों का स्नेह रूप बदलता बहुत है बाब दादा का स्नेह अटूट और एकरस रहता है तो अब बताओ कि किसका स्नेह जायदा है अव्यक्तवाणी 23rd January 70 बाब दादा और दैवी परिवार सभी के स्नेह के सूत्र में मनका बनकर फिरोना है सुत्र में पिरोया हुआ मैं मनका हूँ यह नशा रहना चाहिए मनकों को कहां रखा जाता है माला के मनकों को बहुत शुद्धी से रखा जाता है उठाते भी बहुत शुद्धी पूर्वक है हम भी ऐसा अमुल्ले मनका है यह समझना है, जिसके साथ अतीस नहें होता है, उसको साथ रखा जाता है ना, तो सदा ऐसे समझो कि मैं युगल मूर्त हूँ, अगर युगल साथ होगा, तो माया आ नहीं सकेगी, युगल मूर्त समझना, यही बड़ेते बड़ी युक्ती है, कदम कदम पर साथ रहने के कारण साहस रहता है, शक्ति रहती है, फिर माया आएगी नहीं। अव्यक्तवानी, 23rd January 70, जैसे कई लोग अपने गुरु का वा इस्तरी अपने पती का फोटो लॉकेट में लगा लेती है ना, यह एक स्नेही की निशानी है, तो तुम्हारा यह मस्तक जो है, यह भी उस विचित्र का चरित दिखलाए, यह नयन उस विचित्र का चित्र दिखाए, ऐसा अविनाशी लॉकेट पहन लेना है, अपनी सिम्रिती भी रहेगी और सर्विस भी होगी, बाब दादा का बच्चों में इस नहीं है, तो एक एक को संपन बनाने चाहते हैं, जितना यहां लेने में संपन बनेंगे, उतना ही भविश्य में राच्चे पाने के संपन होगे, इसलिए एक सेकिंड भी इन अमुल्ले दिनों को ऐसे नहीं गवाना, एक एक सेकिंड में पदमू की कमाई कर सकते हो। अव्यक्तवानी 23 जैन्वरी 70 मधु अर्थात मधुर्ता, यानि स्नेह और शक्ति, दोनों ही वर्दान पूर्ण रूप से प्राप्त करना। यहां मधुबन में दोनों चीज वर्दान रूप में मिलती हैं, फिर बाहर में जाएंगे तो इन दोनों चीज के लिए अपना पुर्शार्थ करना पड़ेगा। इसलिए यहां वर्दान रूप में प्राप्त जो हो रहा है, उनको ऐसा प्राप्त करना जो अविनाशी रहे। अव्यक्तवाणी 24th January 70 अगर आत्मा को संबंध में आना भी है, तो किसके? सर्वसंबंध किस से है? एक से, तो एक से दो भी बनना है बाप और बच्चे, तीसरा कोई संबंध नहीं। सर्वसंबंध को एक से जोड़ना है, एक से दूसरा शिव बाबा, इस स्थिती को ही उच स्थिती कहा जाता है, तीसरी कोई भी चीज देखते हुए, देखने में ना आए, अगर देखना है, तो भी एक को, बोलना भी उनसे। ऐसी स्थिती रहने से ही माया जीत बनेंगे, जो माया जीत बनते हैं, वह जगत जीत बन चाते हैं। यह शुद्ध स्नेहे सारे कल्प में एक ही बार मिलता है, ऐसे स्नेहे को हम पाते हैं, यह सदैव याद रखना है, जो कोई को प्राप्त नहीं हो सकता, वह हमें प्राप्त हुआ है। इसी नशे और निश्चे में रहना है, स्नेही आत्माओं के हर सेकिंड साथ ही है, ऐसे सदैव साथ का अनुभव होता है, सिर्फ रूप बदला है, लेकिन कर्तव्वे वही चल रहा है, जो भी स्नेही बच्चे हैं, उन्हों के ऊपर छत्र रूप में नजर आता है, छत्र चाया के नीचे सभी कारे चल रहा है, ऐसी भासना आती है, जैसे इस वक्त जिसके साथ स्नेही होता है, वह कहां विदेश में भी है, तो उनका मन जायदा उस तरफ रहता है, जिस देश में वह होता है, उस देश का वासी अपने को समझते हैं, वैसे ही तुमको अब सूक्ष्म वतनवासी बनना है, सूक्ष्म वतन को स्थूल वतन में इमर्च करते हो, वा खुद को सूक्ष्म वतन में साथ समझते हो, अव्यक्तवानी 25 जन्वरी 70 कभी कही पर जाओ, तो यही लक्षे रखना है, कि जहां जाएं, वहां यादगार कायम करें, यहां से विशेश स्नेहे अपने में भरके जाएंगे, तो स्नेहे पत्थर को भी पानी कर देगा, यह आत्मिक स्नेहे की सवगात साथ ले जाना, जिससे किसी पर भी विजे हो सकती है, जिसके साथ स्नेहे रखा जाता है, उन जैसा बनने का होता है, तो जो भी बाब दादा के गुण है, वह खुद में धारन करना, यही स्नेहे का फर्स है, जो बाब की शेश्टता है, उसको अपने में धारन करना है, यह है स्नेहे. ओम शांती कर दो कर दो